हमारे भारती तीज द्योहार हमारे परंपरा के साथ साथ हमारे प्रेम को भी मजबूत करते हैं पिर चाहे वो व्रत एक मा अपने बेटे के लिए कर रही हो, बहन अपने भाई के लिए कर रही हो या फिर पत्नी अपने पती के लिए कर रही हो। सभी का एक ही मकसद है कि उनके बीच का प्यार बना रहे हैं। चिरायू बना रहे हैं। लेकिन वर्तमान में इन सब चीजों के बाएने बदल गए हैं। अपराद इस कदर इन रस्मों रिवाजों पर हावी हो चुका हैं। कि अपरादी के सामने इनके कोई माइने नहीं रहते। जी हाँ। इसका एक ताजा उधारन सामने आया है यूपी के कुशी नगर में। जहां आपने पती की लंबी उम्र के कामना के लिए तीज का व्रत कर रही पतनी का। उसी के पती ने गला रेट डाला। नमस्कार। राजिसान समवाद में आपका स्वागत है। मैं हूँ चेतना शर्मा आपके साथ। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंथ सब्सक्राइब कर लेजे। जिससे हर खबर का विशलेशन आप तक तुरंथ पहुंच सके। यूपी के कुशी नगर के रामकोला थाना शित्र के घटना आपको सोचने पर मजबूर कर देगी कि रिष्टों में सहन शीलता और प्यार बिल्कुल खत्म हो चुका है। जो पत्मी अपनी पती की लंबी उमर के लिए तीज का वरत रख रही हो। उसे क्या पता था कि एक मामूली विवाद होने के कारण वही पती अपने हातों से उसका गला रेट देगा। जी हाँ, सही सुना आपने। ऐसा ही कुछ हुआ है एक महिला के साथ जहां रात को हुए विवाद के कारण गुसाए पती ने उसके कुलहारी से गला रेट कर हत्या कर दी और फरार हो गया। गटना की जानकारी मिलने के बाद पुलिस गटना इस थल पर पहुँची और शव को बरामत किया और पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया। इसके बाद पुलिस आगे की कारवाही में जुट गई। ऐसे गिनोने अपराद करके अपरादी फरार हो जाते हैं और छोड़ जाते हैं रोते बिलखते रिष्टों को। ये घटना मजबूर कर देती हैं हमें ये सोचने पर कि आजकल रिष्टों के क्या माएने रह गए हैं। मामूली से विवाद होने पर हत्या करना जैसे के एक छोटी सी बात हो गई है। अपराद सुर्चा के मूँ के तरह बढ़ता ही जा रहा है। जरूरत है हमारे कानून को और सूद्रण होने की जिससे के अपराधियों में डर हो। आपका क्या मानना है। हमारी इस खबर पर हमें कमेंच करके जरूर बताएं कमेंच बॉक्स में। और ऐसी ही और अपडेट्स के लिए देखना ना फूले। राजिस्थान सम्वार। नमस्कार। क्या आपने कभी ऑनलाइन प्रोमोशन के बारे में कुछ सोचा है। नहीं, तो आपको सोचना चाहिए। चाहे आप फ्रोलाइंसर हो या आपका स्मॉल बिजनेस हो या फिर हो मल्टिनैशनल कमपनी। आपको अपने बिजनेस बढ़ाने के लिए दो चीजों की आवशकता है। सोचे, ओनलाइन कस्टमर आपकी वेबसाइट पे आता है। और उसे आप अपने प्रोड़क्ट्स के बारे में एक अच्छे से वीडियो के साथ बताते हैं। जिससे आपका प्रोड़क्ट अलग-अलग सोचल मीडिया फ्लेटफॉर्म से कस्टमर को अट्रेक्ट कर सकता है। इससे आप अपने साइट पे ट्राफिक को इंप्रीज कर सकते हैं। जो आपकी सर्च एंजिन से आपकी SEO रैंक को इंप्रूब करता है। आपकी प्रोड़क्ट को समझाने के लिए स्पोक्स पर्सन आपकी मदद करेगा। मिशी मीडिया सलेशन्स देता हैं आपको एक अच्छा वीडियो एडवर्टाइजमेंट। मिशी मीडिया सलेशन्स आपको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के जरिये अपने प्रोड़क्ट को आगे बढ़ाने में मदद करेगा। वो भी बिल्कुल किफाइती दामों में तो फिर देर किस बात की। आज ही कुंटैक्ट करें स्क्रीन पर दिये गए नमबर बार्ट।